नमस्कार, vision आईएएस के न्यूज़ टुडे के इस अंक में आप सभी का स्वागत है। इस अंक में हम आपके लिए लेकर आए हैं यूपीएससी परीक्षा की दृष्टि से महत्वपूर्ण कुछ अहम खबरें। इस अंक के साथ मैं हूं दिव्या तोमर। आइए सबसे पहले बात करते हैं इस अंक की हेडलाइंस के बारे में। केंद्रीय जल शक्ति मंत्रालय ने पेयजल और स्वच्छता विभाग के लिए आपदा प्रबंधन योजना पर नियमावली जारी की। भारत ने 14वीं स्वच्छ ऊर्जा मंत्री स्तरीय और आठवीं मिशन इनोवेशन बैठक की मेजबानी की। झारखंड के गोड्डा में स्थापित 1600 मेगावाट के ultra super critical thermal power plant से बांग्लादेश को बिजली की आपूर्ति शुरू की गई। ह्यूमन इम्यूनोडेफिशियेंसी वायरस से पीड़ित छठा व्यक्ति संभवतः ठीक हो गया है। संसदीय समिति ने श्रम एवं रोजगार मंत्रालय से गिग श्रमिकों के लिए कल्याणकारी योजनाएं लागू करने को कहा। एक संसदीय समिति ने देश में लघु और सीमांत किसानों के लिए कृषि मशीनीकरण में अनुसंधान और विकास शीर्षक से रिपोर्ट प्रस्तुत की। और आइए अब खबरों पर विस्तार से चर्चा करते हैं। केंद्रीय जल शक्ति मंत्रालय ने पेयजल और स्वच्छता विभाग के लिए आपदा प्रबंधन योजना पर नियमावली जारी की है। इस नियमावली का उद्देश्य है जल, सफाई और स्वच्छता परिसंपत्तियों और सेवाओं की निर्बाध आपूर्ति और न्यूनतम हानि सुनिश्चित करना, आपदा की स्थिति में तत्काल वॉश प्रतिक्रिया प्रदान करना और वित्त पोषण एवं समन्वय तंत्र स्थापित करना। इसके अलावा विपदा के दौरान विशेषकर बच्चों में मृत्यु दर को रोकने और कम करने के लिए एक संतुलित और एकीकृत वॉश यानी जल, सफाई और स्वच्छता दृष्टिकोण आवश्यक है। आपदा प्रबंधन अधिनियम 2005 की धारा 37 के तहत भारत सरकार के प्रत्येक मंत्रालय या विभाग को आपदा प्रबंधन योजना तैयार करना जरूरी है। आपदा प्रबंधन योजना की मुख्य विशेषताएं ये हैं कि ये ग्रामीण क्षेत्रों में जल और स्वच्छता सेवाएं प्रदान करने के लिए जिम्मेदार सभी विभागों पर लागू होंगी। इसके अलावा प्रत्येक राज्य, जिला और गांव को भी स्थानीय स्तर पर वॉश पर आपदा प्रबंधन योजना विकसित करनी होगी। ये योजना आपदा प्रबंधन चक्र के चार चरणों पर केंद्रित है। सबसे पहला चरण है तैयारी यानी प्रिपेयर्डनेस। इसमें क्षमता निर्माण पर ध्यान केंद्रित करने सहित आपूर्ति और सेवा प्रदाताओं की पूर्व उपस्थिति, सामुदायिक सहभागिता, जोखिम आकलन और प्रारंभिक चेतावनी प्रणाली का विकास करना शामिल है। दूसरा है प्रतिक्रिया, जिसमें जल आपूर्ति बहाल करने, जल की गुणवत्ता संबंधी मुद्दों को सुलझाने और सफाई तथा स्वच्छता के लिए समाधान प्रदान करने के लिए तत्काल उठाए जाने वाले कदम शामिल हैं। वहीं तीसरा स्तंभ है पुनर्बहाली और पुनर्निर्माण यानी बिल्ड बैक बेटर दृष्टिकोण के आधार पर जल, सफाई और स्वच्छता प्रणालियों की पुनर्बहाली करना। इससे ये सुविधाएं भविष्य की आपदाओं से कम प्रभावित होंगी। और चौथा है शमन यानी मिटिगेशन। इसमें भविष्य की आपदाओं से वॉश अवसंरचना और सेवाओं के कम बाधित होने के लिए उठाए गए कदम शामिल हैं। वॉश से संबंधित अन्य सुर्खियां हैं पेयजल और स्वच्छता विभाग तथा इको इंडिया, जो कि एक गैर लाभकारी संगठन है, इसने जल जीवन मिशन डिजिटल अकादमी की स्थापना के लिए समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं। इस अकादमी का लक्ष्य जल आपूर्ति कार्यक्रम से जुड़े अलग-अलग हितधारकों की डिजिटल तकनीक का उपयोग करके क्षमता निर्माण करना है।
और आइए अब बात करते हैं अगली खबर की। भारत ने 14वीं स्वच्छ ऊर्जा मंत्री स्तरीय और आठवीं मिशन इनोवेशन बैठक की मेजबानी की। CEM-14 या MI-8 की थीम थी स्वच्छ ऊर्जा को मिलकर आगे बढ़ाना। स्वच्छ ऊर्जा मंत्री स्तरीय एक उच्च स्तरीय वैश्विक मंच है जिसका भारत भी एक सदस्य है। ये वैश्विक स्वच्छ ऊर्जा अर्थव्यवस्था को अपनाने को प्रोत्साहित करने के लिए स्वच्छ ऊर्जा प्रौद्योगिकी को बढ़ावा देने वाली नीतियों और कार्यक्रमों का समर्थन करता है। इसके तहत स्वच्छ ऊर्जा समुद्री हब शुरू किया गया। ये सभी क्षेत्रकों के लिए एक सार्वजनिक निजी मंच होगा। इसका उद्देश्य समुद्री क्षेत्रक से होने वाले परिवहन के लिए कम अथवा शून्य उत्सर्जन ईंधन का उत्पादन करने के लिए आवश्यक निवेश को जोखिम मुक्त बनाना है। दूसरा है मिशन इनोवेशन। ये स्वच्छ ऊर्जा को सभी के लिए किफायती, आकर्षक और सुलभ बनाने वाली एक वैश्विक पहल है। इसका पहला चरण 2015 में पेरिस समझौते के साथ शुरू किया गया था। एमआई का दूसरा चरण मिशन इनोवेशन 2.0 2021 में शुरू किया गया था। इसमें 23 देश और यूरोपीय संघ शामिल हैं। भारत इसका संस्थापक सदस्य है। एमआई के अंतर्गत शामिल हैं स्वच्छ हाइड्रोजन, हरित ऊर्जा संचालित भविष्य, शून्य उत्सर्जन, पोत परिवहन, कार्बन डाइऑक्साइड को हटाना, शहरी क्षेत्रों में स्वच्छ ऊर्जा अपनाना आदि। एमआई 2.0 के तहत carbon capture utilisation and storage में आरडी एंड डी यानी कि अनुसंधान, विकास और प्रदर्शन के लिए वित्त पोषण अवसर घोषणा 2023 जारी की गई है। अगला टॉपिक है ह्यूमन इम्यूनोडेफिशियेंसी वायरस से पीड़ित छठा व्यक्ति संभवतः ठीक हो गया है। HIV से ठीक होने वाले अब तक के सभी रोगियों के उपचार में स्टेम सेल प्रत्यारोपण करना पड़ा है। पहले पांच मामलों में वैज्ञानिकों ने विशेष रूप से C C R five delta thirty two उत्परिवर्तन वाले दाताओं की मदद ली थी। ऐसे उत्परिवर्तन युक्त दाता में HIV का खतरा कम होता है। हालांकि जिनेवा मरीज को एक ऐसे दाता से स्टेम कोशिकाएं प्राप्त हुई हैं जिसमें C C R five delta thirty two उत्परिवर्तन नहीं है। HIV मुख्य तौर पर मानव शरीर की सी डी फोर प्रतिरक्षा कोशिकाओं पर हमला करता है। इससे व्यक्ति के शरीर की कुछ संक्रमणों से लड़ने की क्षमता कम हो जाती है। सी डी फोर प्रतिरक्षा कोशिकाओं श्वेत रक्त कोशिकाओं का ही एक प्रकार है। सी डी फोर प्रतिरक्षा कोशिकाओं की सतह पर C C R five receptors मौजूद होते हैं और ये रिसेप्टर्स HIV वायरस के लिए प्रवेश द्वार के रूप में कार्य करते हैं। हालांकि C C R five delta thirty two उत्परिवर्तन HIV virus द्वारा उपयोग किए जाने वाले इन रिसेप्टर्स को सतह पर बनने से रोकता है। इस तरह से ये वायरस के लिए प्रवेश द्वार को ही बंद कर देता है। स्टेम सेल थेरेपी को अस्थि मज्जा प्रत्यारोपण भी कहा जाता है। ये एक प्रक्रिया है जिसमें मरीज की क्षतिग्रस्त स्टेम सेल्स को स्वस्थ स्टेम सेल्स से बदला जाता है। स्टेम सेल्स विशेष मानव कोशिकाएं होती हैं। ये कई अलग अलग प्रकार की कोशिकाओं में विकसित हो सकती हैं। स्टेम सेल्स नई कोशिकाओं का निर्माण करती हैं तथा क्षतिग्रस्त या नष्ट हो चुकी कोशिकाओं को हटाती हैं। स्टेम सेल प्रत्यारोपण के कई प्रकार हैं, जैसे कि ऑटोलोगस प्रत्यारोपण, इसमें मरीजों की ही स्टेम सेल्स का उपयोग किया जाता है, और दूसरा होता है एलोजेनिक प्रत्यारोपण, इसमें दाता से प्राप्त स्टेम सेल्स का उपयोग किया जाता है, यानी कि कोई और इसमें डोनेट करता है और तब स्टेम सेल्स का उपयोग किया जाता है।
और अगली खबर ऊर्जा क्षेत्र से संबंधित है। झारखंड के गोड्डा में स्थापित 1600 मेगावाट के ultra super critical thermal power plant से बांग्लादेश को बिजली की आपूर्ति शुरू हो गई है। Godda ultra super critical thermal power plant Bharat की ऐसी पहली परिचालित अंतर्राष्ट्रीय विद्युत परियोजना है, जहां उत्पादित शत प्रतिशत बिजली की दूसरे देश को आपूर्ति की जाती है। ये भारत का पहला विद्युत संयंत्र भी है, जिसने 100 प्रतिशत flue gas desulphurisation, selective catalytic reconverter और जीरो वाटर डिस्चार्ज के साथ परिचालन शुरू किया है। इससे क्षेत्रीय ऊर्जा सुरक्षा को बढ़ाने के लिए बिम्स्टेक ग्रिड इंटरकनेक्शन को बढ़ावा मिलेगा। ये परियोजना 3000 किलोमीटर तक विस्तारित पावर ग्रिड का निर्माण करेगी। ये उपलब्धि ज्यादातर मौजूदा राष्ट्रीय या क्षेत्रीय ग्रिड के इंटरकनेक्शन के माध्यम से प्राप्त होगी। ये 140 देशों को जाने वाली one sun, one world, one grid and green grids पहल के आंशिक रूप से समान है। भारत और यूनाइटेड किंगडम अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन तथा विश्व बैंक समूह के सहयोग से ओसोवोग यानी कि one sun, one world, one grid and green grids पहल का नेतृत्व कर रहे हैं। इसमें विश्व स्तर पर परस्पर जुड़े सौर विद्युत ग्रिड्स का पहला अंतर्राष्ट्रीय नेटवर्क शामिल है। इस परियोजना का महत्व इसलिए भी है क्योंकि ये परियोजना दक्षिण एशिया और पश्चिम एशिया में चीन के बढ़ते कूटनीतिक प्रभाव को कम करने में सहायक होगी। बिजली की कीमतों को तर्कसंगत बनाने से दोनों देशों के उपभोक्ताओं को लाभ होगा। ये परियोजना ऊर्जा अवसंरचना का बेहतर क्षमता उपयोग सुनिश्चित करेगी। हालांकि इसमें चुनौतियां ये हैं कि ऊर्जा अधिशेष देशों को एक मंच पर लाना होगा और अधिकतर विद्युत इंटरकनेक्शन का द्विपक्षीय होना इसके लिए चुनौतीपूर्ण है। साथ ही बुनियादी ढांचे से जुड़ी चुनौतियां भी मौजूद हैं। और अगली खबर श्रम एवं रोजगार से संबंधित है। संसदीय समिति ने श्रम और रोजगार मंत्रालय से गिग श्रमिकों के लिए कल्याणकारी योजनाएं लागू करने को कहा। श्रम, वस्त्र और कौशल विकास से संबंधित संसदीय स्थायी समिति ने कहा है कि असंगठित क्षेत्र के गिग एवं प्लेटफॉर्म श्रमिकों के लिए विशेष योजना शुरू करने की जरूरत है। गिग कर्मी ऐसे कर्मी होते हैं जो पारंपरिक नियोक्ता कर्मचारी व्यवस्था के बाहर आजीविका में संलग्न होते हैं। इन्हें मोटे तौर पर प्लेटफॉर्म और गैर प्लेटफॉर्म आधारित कर्मियों में वर्गीकृत किया जा सकता है। प्लेटफॉर्म वर्कर वे होते हैं जिनका काम ऑनलाइन सॉफ्टवेयर ऐप्स या डिजिटल प्लेटफॉर्म्स पर आधारित होता है। गैर प्लेटफॉर्म गिग कर्मी अनौपचारिक वेतन कर्मी और आत्मनिर्भर कर्मी होते हैं जो पार्ट टाइम या फिर फुल टाइम कार्य करते हैं। वर्ष 2020-21 में 77 लाख कर्मचारी गिग अर्थव्यवस्था में लगे हुए हैं। ये भारत में कुल कार्यबल का डेढ़ प्रतिशत है। वर्ष 2029-30 तक इनकी संख्या बढ़कर 2.35 करोड़ पहुंचने की उम्मीद है। दरअसल गिग श्रमिकों के सामने चुनौती ये होती है कि इनको कोई सामाजिक सुरक्षा प्राप्त नहीं होती, क्योंकि ये कर्मचारी भविष्य निधि तथा विविध प्रावधान अधिनियम उन्नीस के तहत नहीं आते हैं। उन्हें नौकरी की अनिश्चितता, सौदेबाजी में असमानता, सामाजिक भेदभाव आदि का सामना करना पड़ता है। और आइए बात करते हैं कि गिग श्रमिकों के लिए कौन सी पहलें शुरू की गई हैं। इसमें शामिल है सामाजिक सुरक्षा संहिता 2020। ये गिग कर्मियों और प्लेटफॉर्म कर्मियों के लिए उपयुक्त सामाजिक सुरक्षा योजनाओं को तैयार करने का प्रावधान करता है। इसके अलावा असंगठित कामगारों का व्यापक राष्ट्रीय डेटाबेस तैयार करने के लिए ई श्रम पोर्टल लॉन्च किया गया है। और अगली खबर कृषि एवं किसानों से संबंधित है। एक संसदीय समिति ने देश में लघु और सीमांत किसानों के लिए कृषि मशीनीकरण में अनुसंधान और विकास शीर्षक से रिपोर्ट प्रस्तुत की। इस रिपोर्ट को कृषि, पशुपालन और खाद्य प्रसंस्करण पर संसद की स्थायी समिति ने प्रस्तुत किया है। मशीनीकरण कृषि कार्य का एक आवश्यक इनपुट है। ये मानव श्रम को कम करते हुए उत्पादकता को बढ़ा देता है। इससे बीज और उर्वरक की 15 से 20 प्रतिशत तक की बचत हो सकती है और साथ ही फसल की गहनता 5 से 20 प्रतिशत और फसल की उपज 13 से 23 प्रतिशत तक बढ़ सकती है। फसल गहनता का मतलब है एक वर्ष में एक क्षेत्र में उगाई जाने वाली फसलों की संख्या। वर्तमान स्थिति ये है कि देश में केवल सैंतालीस प्रतिशत कृषि मशीनीकरण हो पाया है। इन आंकड़ों को 75 से 80 प्रतिशत तक पहुंचने में 25 और साल लग सकते हैं। चीन में कृषि मशीनीकरण उनसठ दशमलव सात प्रतिशत और ब्राजील में पिछहत्तर प्रतिशत है। वर्ष 2017 में फसल गहनता 142 प्रतिशत तक पहुंच गई थी और ट्रैक्टर्स की हिस्सेदारी बढ़कर पैंतालीस दशमलव आठ प्रतिशत हो गई थी। कृषि के मशीनीकरण में और भी कई चुनौतियां हैं, जैसे कि देश के लघु और सीमांत किसानों के लिए उपयुक्त मशीनें उपलब्ध नहीं हैं। ये किसान देश के किसानों का छियासी प्रतिशत हैं। छोटी जोतों के लिए ये पूंजी गहन और कम किफायती है। मशीनों की गुणवत्ता और बिक्री उपरांत सेवा निम्न स्तरीय है। अनुसंधान और विकास के लिए 2020-21 में बजटीय आवंटन घटाकर शून्य दशमलव दो दो प्रतिशत कर दिया गया था, जो 2018-19 में शून्य दशमलव तीन दो प्रतिशत था। इस रिपोर्ट में और भी कई सिफारिशें की गईं, जैसे कि छोटी मशीनों के विकास को प्राथमिकता देनी चाहिए। सभी राज्यों में समान रूप से मशीनीकरण करने के लिए भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान द्वारा सुझाई गई रणनीति के कार्यान्वयन पर ध्यान देने की जरूरत है और एक ऐसी ठोस नीति की जरूरत है जो ऐसे पुर्जों के निर्माण को प्रोत्साहन दे जो किसी भी मशीन में फिट हो सके। ट्रैक्टर के पार्ट्स और घटकों पर जीएसटी की दरों को कम करने की जरूरत है, जो कि वर्तमान में 12 प्रतिशत है। साथ ही कृषि मशीनीकरण को बढ़ावा देने के लिए कई पहलें शुरू की गई हैं। कृषि और किसान कल्याण मंत्रालय ने कृषि मशीनीकरण पर उप मिशन को लॉन्च किया है। ये एक केंद्र प्रायोजित योजना है। इसका उद्देश्य कृषि मशीनीकरण की पहुंच बढ़ाना, कस्टम हायरिंग सेंटर को बढ़ावा देना, जागरूकता पैदा करना, क्षमता निर्माण गतिविधियां संचालित करना आदि है।
और आइए अब बात करते हैं कुछ अन्य महत्वपूर्ण सुर्खियों पर। वैश्विक जैव ईंधन गठबंधन। हाल ही में वैश्विक जैव ईंधन गठबंधन के लिए परामर्श और सिफारिशों का एक कार्यक्रम आयोजित किया गया। वैश्विक जैव ईंधन गठबंधन भारत की जी ट्वेंटी अध्यक्षता के तहत उसकी प्राथमिकताओं में से एक है। इसका उद्देश्य सहयोग को सुविधाजनक बनाना और परिवहन क्षेत्र में संधारणीय जैव ईंधन के उपयोग को तीव्र करना है। ये वैश्विक जैव ईंधन व्यापार को सुविधाजनक बनाने, अनुभवों के साझाकरण के लिए नीतियों का विकास करने और दुनिया भर में राष्ट्रीय जैव ईंधन कार्यक्रमों के लिए तकनीकी सहायता का प्रावधान करने पर बल देगा। दूसरा है अफ्रीकन यूनियन। भारत ने अफ्रीकन यूनियन को जी ट्वेंटी का स्थायी सदस्य बनाने का प्रस्ताव प्रस्तुत किया है। अफ्रीकन यूनियन का मुख्यालय अदीस अबाबा, इथियोपिया में है। इसे आधिकारिक तौर पर 2002 में अफ्रीकी एकता संगठन के उत्तराधिकारी के रूप में लॉन्च किया गया था। इसके 55 सदस्य देश हैं जो अफ्रीकी महाद्वीप के देश हैं। इसका उद्देश्य है अफ्रीकी देशों की एकता और एकजुटता को बढ़ावा देना, उनके बीच सहयोग को समन्वित और तीव्र करना, अफ्रीकी देशों की संप्रभुता, क्षेत्रीय अखंडता और स्वतंत्रता की रक्षा करना। अगला टॉपिक है जिला खनिज प्रतिष्ठान। भारत के नियंत्रक और महालेखा परीक्षक ने छत्तीसगढ़ में जिला खनिज प्रतिष्ठान निधि के कम उपयोग की सूचना दी है। जिला खनिज प्रतिष्ठान खनन संबंधी गतिविधियों से प्रभावित किसी भी जिले में एक अलाभकारी निकाय के रूप में एक ट्रस्ट है। इसे खान और खनिज विकास और विनियमन संशोधन अधिनियम 2015 के प्रावधानों के तहत स्थापित किया गया है। खनन कंपनियों को राज्य सरकारों को भुगतान की जाने वाली रॉयल्टी के अलावा अनिवार्य रूप से रॉयल्टी का 10 से 30 प्रतिशत डीएमएफ में योगदान करना होता है। इस निधि का 60 प्रतिशत उपयोग उच्च प्राथमिकता वाले कार्यों जैसे कि पेयजल, स्वास्थ्य, शिक्षा आदि के लिए किया जाना चाहिए। Cannabis C S I R triple I M Jammu की कैनबिस अनुसंधान परियोजना अपनी तरह की पहली परियोजना है, जिसके अंतर्गत दुरुपयोग किए जाने वाले मादक पदार्थों को मानव जाति के कल्याण में उपयोग किया जाएगा। कैनबिस आधारित उत्पाद कैनबिस सटिवा यानी भांग पौधे के सूखे फूलों के शीर्ष, पत्तियों, तनों और बीजों से प्राप्त किए जाते हैं। इसमें ऐसे यौगिक होते हैं जो इसे चिकित्सकीय औषधि के रूप में उपयोगी बनाते हैं। कैनबिस के प्रभाव उत्साहवर्धक, दर्द निवारक और मनोसक्रिय प्रभाव के हो सकते हैं। कैनबिस में प्रमुख मनोसक्रिय घटक डेल्टा नाइन टेट्राहाइड्रोकैनबिनोल है। कैनबिस सबसे व्यापक रूप से खेती, तस्करी और दुरुपयोग किए जाने वाला अवैध मादक पदार्थ है। अगला टॉपिक है लुडविगिया पेरुवियाना। लुडविग पेरुवियाना एक आक्रामक खरपतवार है। इससे तमिलनाडु में हाथियों के पर्यावास और चरागाहों को नुकसान हो रहा है। ये हिल स्टेशन के अधिकतर दलदलों तक फैल गया है, जिन्हें स्थानीय रूप से वायल कहा जाता है। इसे लोकप्रिय रूप से प्रिमरोज विलो भी कहा जाता है। ये पेरू सहित मध्य और दक्षिण अमेरिका की स्थानिक प्रजाति है। इसके छोटे पीले फूलों के कारण इसे सजावटी पौधे के रूप में उपयोग किया जाता है। ये जल स्रोतों के किनारे तेजी से बढ़ता है। ये तमिलनाडु में 22 प्राथमिकता वाले आक्रामक पादपों में से एक है।
अगला टॉपिक है फॉल्ट यानी भ्रंश। हाल ही में अलग अलग बड़े भूकंपों से संबंधित जीपीएस आधारित टाइम सीरीज डेटा का विश्लेषण किया गया। इन विश्लेषणों में भूकंप से पहले भ्रंश के किनारे संचलन या गति की घटना देखने को मिली है। चट्टान के दो खंडों के बीच के दरार वाले क्षेत्र को भ्रंश कहते हैं। भ्रंश के अगर हम प्रकारों की बात करें तो एक है नतिलंबी सर्पण भ्रंश यानी स्ट्राइक स्लिप फॉल्ट्स। इसमें चट्टानें क्षैतिज दिशा में एक दूसरे से घर्षण करती हुई गति करती हैं और इनमें ऊर्ध्वाधर गति न के बराबर होती है। दूसरा है सामान्य भ्रंश यानी नॉर्मल फॉल्ट। इसके तहत भूपर्पटी में दरार पड़ जाने के कारण उसके दोनों खंड विपरीत दिशा में सरक जाते हैं और इससे घाटी का निर्माण होता है। तीसरा है व्युत्क्रम भ्रंश यानी रिवर्स थ्रस्ट फॉल्ट। इसमें भूपर्पटी का एक खंड दूसरे खंड के ऊपर चढ़ जाता है। अगला टॉपिक है रैंसमवेयर। आपने रैंसमवेयर के बारे में बहुत सुना होगा। ये दरअसल दो वर्ड से मिलकर के बना है, एक तो है रैंसम और दूसरा है मैलवेयर। भारतीय कंप्यूटर आपात प्रतिक्रिया दल सर्टिन ने अकीरा रैंसमवेयर को लेकर चेतावनी जारी की है। ये रैंसमवेयर महत्वपूर्ण व्यक्तिगत जानकारी को चुराता है और डेटा को एनक्रिप्ट करता है। रैंसमवेयर मैलवेयर की श्रेणी का है। ये कंप्यूटर तक पहुंच प्राप्त करता है और उन्हें उनके वैध उपयोगकर्ता के लिए अनुपयोगी बना देता है। जब ये लक्षित कंप्यूटर पर अलग-अलग फाइलों को एनक्रिप्ट करता है तो इसे क्रिप्टो रैंसमवेयर के रूप में जाना जाता है। जब ये फिरौती का भुगतान न होने पर कंप्यूटर की स्क्रीन को लॉक करके रखता है तो इसे लॉकर रैंसमवेयर कहा जाता है। अगला टॉपिक है फ्रेजल एक्स या Martin Bell syndrome. Fragile X syndrome एक आनुवंशिक विकार है जो बौद्धिक अक्षमता और ऑटिज्म का कारण बनता है। F X S fragile X messenger ribonucleoprotein one नामक जीन में बदलाव के कारण होता है। एफ एम आर वन आमतौर पर एफ एम आर पी नामक प्रोटीन बनाता है जो मस्तिष्क के विकास के लिए जरूरी होता है। एफ एक्स एस का कोई इलाज नहीं है, हालांकि उपचार सेवाएं लोगों को महत्वपूर्ण कौशल सीखने में मदद कर सकती हैं। और आइए बात करते हैं इतिहास के पन्नों की। द्वितीय विश्व युद्ध में भारतीय सैनिकों के योगदान की। इटली ने द्वितीय विश्व युद्ध में लड़ने वाले भारतीय सैनिकों को श्रद्धांजलि के रूप में वीसी यशवंत घाडगे सुंदियाल मेमोरियल का अनावरण किया है। भारतीय सेनाएं दुनिया भर के प्रमुख युद्ध क्षेत्रों में तैनात थीं। द्वितीय विश्व युद्ध में भारतीय सेनाओं ने अफ्रीका में जर्मनी से तथा बर्मा में जापानियों से युद्ध किया था। इसके अलावा इटली पर आक्रमण में भी भाग लिया था। भारतीय सेना ने मध्य पूर्व की लड़ाइयों में भी महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। इसके अलावा 14 मिलियन भारतीय मजदूरों ने युद्ध कारखानों और फार्म्स को संचालित रखने के लिए चौबीसों घंटे काम किया था। भारत ने हथियार, गोला बारूद, लकड़ी, स्टील और विशेष रूप से खाद्य भी यूरोप में भारी मात्रा में पहुंचाया था।
और आइए अब चर्चा करते हैं सुर्खियों में रहे स्थलों के बारे में। आज हम चर्चा करेंगे स्पेन की। स्पेन की राजधानी मैड्रिड है। स्पेन के ला पाल्मा के कैनरी द्वीप पर वनाग्नि भड़क उठी है। स्पेन यूरोप के दक्षिण पश्चिमी भाग में आइबेरियन प्रायद्वीप में स्थित है। इसकी प्रादेशिक सीमाएं अंडोरा, फ्रांस, पुर्तगाल, जिब्राल्टर, जो कि यूनाइटेड किंगडम का विदेशी राज्य क्षेत्र है, और मोरक्को के सेउटा और मेलिला से घिरा हुआ है। इसकी समुद्री सीमा अटलांटिक महासागर और भूमध्य सागर से लगी है। स्पेन के द्वीप समूह हैं भूमध्य सागर में बेलियरिक द्वीप समूह और अटलांटिक महासागर में कैनरी द्वीप समूह। यहाँ का उच्चतम बिंदु है कैनरी द्वीप पर पिको डी टाइट। इसे टेनरीफ भी कहा जाता है। स्पेन की प्रमुख नदियां हैं टैगस, जिनको ताजो तेजो भी कहा जाता है, और दूसरी है एब्रो नदी। इसके साथ ही ये अंक समाप्त होता है। अगले अंक में फिर मुलाकात होगी कुछ अन्य महत्वपूर्ण खबरों के साथ। तब तक अपने लक्ष्य के लिए तत्पर रहिए और अगर आपको हमारा कंटेंट अच्छा लगता है तो इसे लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जरूर करें। और अब हमें यानी विजन आईएएस की पूरी टीम को दीजिए इजाजत। नमस्कार।